मैं देश को भरोसा देता हूँ कि हमले के पीछे जो ताकते हैं, इस हमले के पीछ जो भी गुनेगार है, उन्हें उनके किये की सजा अवश्य मिलेगी जो हमारी आलोचना कर रहे हैं, उनकी भावनाओं का भी मैं आदर करता हूँ, उनकी भावनाओं को मैं भी समझ पाता हूँ और आलोचना करने का उनका पुरा अधिकार भी है, लेकिन मेरा सभी साथियों से अनरोध है, कि ये वक्त बहुती संवेदंति और भावपल है, पक्षमें या भी पक्षमें? हम सब राजनीतिक छिंटा कसी से दूर रहें, इस हमले का देश एक जुढ़ होकर के मुकाबला कर रहा है, देश एक साथ है, देश का एक ही स्वर है, और यही विश्व में सुनाई देना चाहिए, त्योंकि लड़ाई हम जीतने के लिए लड़ रहे हैं, पूरे विश्व में अलग थलग पड़ चुका हमारा पडोसी देश, अगर यह समझता है, कि जिस तरह के कृत्ते वो कर रहा है, जिस तरह की साजी से रच रहा है, उससे भारत में अस्थिर्ता पैदा करने में सपल हो जाएगा, तो वो ख्वाब हमेशा हमेशा के लिए छोड़ दे, वो कभी यह नहीं कर पाएगा, और नहां कभी यह होने वाला है, झाल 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 कर दो अच्ट्सा ब सानी दिस भाइ़ यह हो, यह उने में यह रहा है, झाल जिस तरह गएगा,